श्री गुरुवे नमः। नमस्कार, मैं सूरज मिश्रा आप लोगों का astro गुरु astro Tak पर आपका बहुत स्वागत करता हूं। ये आज तक का astro Tak विशेष प्रोग्राम आपके पास धर्म एवं ज्योतिष से जुड़ी विशेष जानकारियों को लेके आता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे राजयोग के बारे में। जी, राजयोग, और राजयोग में आज सबसे पहले किसी राजयोग को हम उठाएंगे तो विपरीत राजयोग के बारे में बताएंगे। जी हाँ, जन्म कुंडली में आपके जन्म कुंडली में छठे घर का स्वामी, आठवें घर का स्वामी और बारहवें घर का स्वामी, इन तीनों घर के स्वामी इन तीनों घर में से कहीं स्थित हो, छठे में स्थित हो या बारहवें में स्थित हो या फिर आठवें में स्थित हो, इन जगहों पर इसी घर के स्वामी यदि स्थित होते हैं तो उसे विपरीत राजयोग कहा जाता है। विपरीत राजयोग से तात्पर्य यह है, ऐसा राजयोग जो कि आपके विपरीत परिस्थितियों में भी आपको प्राप्त हो। जैसे किसी छात्र को यह लगता है कि अब उससे नहीं हो पाएगा, अब हथियार मतलब उससे संभव नहीं है, उसके पास अब अंतिम अटेम्प्ट है, अब नहीं होगा, मगर उसी समय उसका सिलेक्शन हो जाता है। कोई कार्य आप कर रहे हो और घर वाले आपसे कोई नहीं, आप इस लड़के से कुछ नहीं होगा भाई, इस लड़की से कुछ नहीं होगा, और तभी ये लड़की ये लड़का कुछ ऐसा काम कर देता है जिससे कि परिवार में उसकी प्रतिष्ठा, मान सम्मान में वृद्धि हो जाती है, समाज में उसका परिवार एक अपने अच्छे स्तर पर आ जाता है। कहा जाता है कि बहुत ऐसे कुंडली जो कि नीचे से ऊपर आए हैं, एक निम्न वर्ग में रहे हैं और उच्चतम वर्ग में अपने आप को स्थापित किए हैं, उन सभी के कुंडली में विपरीत राजयोग पाया जाता है। अकबर की कुंडली में भी विपरीत राजयोग था। अकबर का जन्म और जन्म के बाद लगभग तेरह वर्ष तक विपरीत परिस्थितियों में ही वो जी रहा था। कोई नहीं कह सकता था कि अकबर फिर से मुगल वंश का परचम लहराएगा और फिर स्थापित हो पाएगा, परंतु अकबर के विपरीत राजयोग ने हेमू की विशाल सेना को हरा दिया और वो एक तीर बैरम खां के द्वारा मारी गई तीर हेमू के आंख में लग जाता है और हाथी से वो गिर जाता है। यह जो चमत्कार था वो विपरीत राजयोग का चमक चमत्कार था। तो मित्रों, आपकी भी जन्म कुंडली में यदि विपरीत राजयोग है, यानी आपकी जन्म कुंडली का छठे, आठवें और बारहवें, इसे त्रिक भी कहते हैं, छठे, आठवें और बारहवें घर का स्वामी यदि छठे, आठवें, बारहवें में हो तो आप हार ना माने, क्योंकि सफलता आपके हार के ही पास है।
आपको निराश नहीं होना, आपको आस रखना है और पता चले कि अंतिम अंतिम समय तक भी आप सफल होइएगा। तो यह है विपरीत राजयोग। राजयोग कई प्रकार के हैं, मैं आगे के एपिसोड में इन राज्यों के बारे में विस्तार से भी चर्चा करूंगा और आप लोगों को बताऊंगा भी। परंतु मैंने एक एपिसोड सोचा कि आप लोगों के द्वारा कि राजयोग क्या होता है, लोग राजयोग से समझते हैं, क्या समझते हैं, तो मैंने सोचा कि एक राजयोग स्पेशल आप लोगों के लिए मैं एक एपिसोड बनाऊं। तो आज मैंने आपको विपरीत राजयोग के बारे में बताया, उदाहरण के साथ बताया, और मैं ये भी बताता हूं कि जिन व्यक्तियों की कुंडली में ऐसी स्थिति हो वो अपनी मेहनत को दुगना बना के रखें, क्योंकि उनकी सफलता एक बड़े मुकाम को लेके आएगी। तो आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद, नमः पार्वती पतये, नमस्कार।